डीडवाना विधानसभा क्षेत्र के नजदीकी ग्राम कोलिया में मवेशियों की चोरी का मामला सामने आया है। मामले को लेकर आज ग्रामीणों ने एक ज्ञापन जिला कलेक्टर बालमुकुंद असावा को सौंपा है। दिए गए ज्ञापन में जिला कलेक्टर से मांग की गई है कि बकरियां चोरी की घटना को एक माह बीत चुका है, लेकिन अभी तक चोरों का पता नहीं लगा है। जल्द ही इस मामले पर संज्ञान लेते हुए बकरियों के चोरों को पकड़ा जाए। गरीब किसान की यह बकरियां चोरी हुई है, जिसमें उसे पशुधन की हानि हुई है। इस चोरी की वारदात को लेकर एक मामला भी डीडवाना थाने में दर्ज कराया गया है। यह मामला ओम प्रकाश पुत्र डालाराम ने दर्ज कराया है, जिसमें बताया गया है कि बकरी चरान के लिए खेतों में गया था, जहां पर मैंने खेजड़ी काटकर बकरियों को चरने के लिए छोड़कर गांव में एक शादी प्रोग्राम में आ गया था। शादी प्रोग्राम से वापिस जाकर देखा तो मेरी बारह बाहर बकरियां किसी के द्वारा चोरी कर ली गई। मैंने आस डॉस में काफ़ी तलाश की मगर नहीं मिली। वहीं पुलिस ने भी मामला दर्ज कर अपनी जांच शुरू कर दी है, लेकिन एक माह बीत गया है, अभी तक चोरों का सुराग नहीं लगा है।